Good morning everyone, welcome to my YouTube channel. Today we will discuss about Dacron. Dacron इसके और दूसरे जो नाम है उनको भी अपन जान लेते हैं। Dacron का जो दूसरा नाम है वो है Terylene. Terylene और इसके अलावा it comes under the category of polyester. It is also called polyester क्योंकि इसमें बहुत सारे पॉलिस्टर एस्टर ग्रुप का जो है वो फॉर्मेशन होता है, तो बहुत सारे एस्टर ग्रुप का फॉर्मेशन होता है, इस वजह से उसको हम बोलते हैं पॉलिस्टर। इसका जो एक केमिकल नेम जो है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो उसका केमिकल नेम है polyethylene glycol terephthalate और इसको शॉर्ट में हम बोलते हैं PET fiber. अब जैसा इसमें नाम है उसी नाम के अकॉर्डिंग ही हमको यहाँ पर अलग अलग मोनोमर जिसको कि हमको कंबाइंड करना है वो सारी चीजें जो है वो हमको इसके नाम में ही मिल जाएगा। पॉलीमर यदि हम हटाते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, नेम ऑफ the monomer. और नेम ऑफ the monomer में हमको क्या क्या मिल रहा है, इथाइलिन ग्लाइकॉल और सेकंड जो है वो टेरेथैलिक एसिड के कॉम्बिनेशन से जब एस्टर ग्रुप बन जाता है तो हम वहां पर सफिक्स में लगा देते हैं एट। तो यहाँ पर यह समझ में आया कि it is a combination of terephthalic acid and ethylene glycol. अब इनके स्ट्रक्चर, इनके क्या क्या स्ट्रक्चर है वो, और फिर इसको कैसे हम सिंथेसाइज करेंगे उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं टेरेथैलिक एसिड को। टेरेथैलिक एसिड का स्ट्रक्चर याद करने के लिए हम थोड़ा सा मेमोरी में रखते हैं थैलिक एसिड को। थैलिक एसिड का फॉर्मूला जो है वो बहुत से मतलब जनरली हमको याद रहता है, तो उसका यदि स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो थैलिक एसिड में यहाँ पर एक बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग में जब कार्बोक्सिलिक ग्रुप जब ऑर्थो पोजीशन पे लगे हुए होते हैं तो the name of this compound is phthalic acid. This is phthalic acid. अब थैलिक एसिड से बनाना है हमको टेरेथैलिक एसिड, तो इसमें थैलिक एसिड में और टेरेथैलिक एसिड में क्या डिफरेंस है, सिर्फ कार्बोक्सिलिक ग्रुप की पोजीशन का डिफरेंस है। यदि वो ऑर्थो पोजीशन पे लगे हैं तो उसका हो जाएगा नाम थैलिक एसिड, और जब यहाँ पर इसको हम पैरा पोजीशन पे लगा देंगे तब यहाँ पर नाम हो जाएगा उसका टेरेथैलिक एसिड। तो एक चीज तो हमने तैयार कर ली कि थैलिक एसिड जो है वो किस तरीके से उसमें पैरा पोजीशन पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़े हुए हैं। अब सेकंड जो है इसमें वो दिख रहा है हमको दूसरा जो मोनोमर है, the name of this compound is ethylene glycol.
Ethylene glycol. Ethylene glycol में जो है इथाइलीन मींस CH2CH2 कितने लगे हुए हैं? 2। ईथ मींस होता है 2, तो यहाँ पर CH2CH2 जो है उसको अपन बोलते हैं इथाइलीन। यदि सिर्फ CH2 होता है उसको अपन बोलते थे मिथाइलीन। अब यहाँ पर क्या है? इथाइलीन। तो यहाँ पर इथाइलीन है, दो कार्बन है तो इसलिए इथाइलीन। और ग्लाइकॉल में ऑल ग्रुप लगा हुआ है, ऑल मीन्स होता है अल्कोहल ग्रुप, तो यहाँ पर हमने इसमें लगा दिया अल्कोहल ग्रुप। तो इथाइलीन और 2 हमने इसमें लगाए हुए हैं अल्कोहल ग्रुप। तो the name of this compound is ethylene glycol लगे हुए हैं। तो यहाँ पर OH OH अल्कोहल ग्रुप लग गए। और चूंकि ये मोनोमर है इस वजह से अपने को पता है कि minimum 2 functional groups are required, तो दो फंक्शनल ग्रुप जो है वो हमने यहाँ पर लगाए हैं और ये हमारा बन गया है इथाइलीन ग्लाइकॉल। अब जो टेरेथैलिक एसिड जो है इसका भी प्रिपरेशन अपने को सीखना है कि हमको कैसे बनाना है, क्योंकि ये नेचुरली अकरिंग मटेरियल नहीं है। वैसे तो इसमें क्या है कि H2O निकाल करके कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से हम Dacron बना सकते हैं, बट हमको ये भी सीखना है कि टेरेथैलिक एसिड कैसे बनता है और किस तरीके की मैकेनिज्म के थ्रू ये पूरा कंप्लीट इसका फॉर्मेशन होता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि टेरेथैलिक एसिड कैसे यहाँ पर इसको फॉर्म करना है, then फिर इथाइलीन ग्लाइकोल कैसे किस स्टेप में ऐड होता है और फाइनली फिर हम Dacron का फॉर्मेशन करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं how to form terephthalic acid. Compound that is paraxylene. Paraxylene के फॉर्मेशन के लिए हमको यहाँ पर एक benzene ring and para position पर जब दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए होते हैं, the name of this compound is paraxylene. Paraxylene को सबसे फर्स्ट स्टेप जो होता है वो होता है ऑक्सीडेशन। फर्स्ट स्टेप में हम करते हैं ऑक्सीडेशन। जो ऑक्सीडेशन करते हैं उसमें जो आपको रिएक्टर का जो नाम है वो है ऑटोक्लेव रिएक्टर। ऑटोक्लेव रिएक्टर जो होता है उसमें हम यहाँ पर ऑक्सीडेशन की प्रोसेस कराते हैं। ऑक्सीडेशन प्रोसेस होने पर जो पैराजाइलिन है it convert into terephthalic acid, means जो दोनों मिथाइल ग्रुप जो यहाँ पर अटैच हुए हैं वो कन्वर्ट हो जाती हैं हमारे कार्बोक्सिलिक ग्रुप के ऊपर, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में। तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो गए। The name of this compound is terephthalic acid.
अब टेरेथैलिक एसिड में आगे हमको कराना है मिथाइलेशन, या उसको हम एस्ट्रिफिकेशन की रिएक्शन भी कराते हैं। तो एस्ट्रिफिकेशन की रिएक्शन या जो मिथाइलेशन की जो प्रोसेस है उसमें हम कराते हैं 2 मॉलिक्यूल ऑफ मेथेनॉल के साथ रिएक्शन कराते हैं। 2 मोल ऑफ मेथेनॉल इसमें हमको ऐड कराना है, और ऐड कराने पर जब कार्बोक्सिलिक ग्रुप और हाइड्रोक्सी ग्रुप जब दोनों का रिएक्शन होता है और इसमें से जब वाटर के मॉलिक्यूल्स निकल जाते हैं तो फाइनली एस्टर ग्रुप का फॉर्मेशन होता है। तो इस प्रोसेस को हम एस्ट्रिफिकेशन भी बोलते हैं और इसको हम मिथाइलेशन भी बोलते हैं। तो जो इसमें रिएक्टर जो काम करता है, जिस रिएक्टर में हमको उसको काम कराना है, that is esterification reaction. Esterification reactor, the name of this reactor is esterification reactor. और इसमें इस पूरे प्रोसेस में जो हमको टेम्परेचर मेंटेन करना है वो हमको करना है 150 डिग्री सेल्सियस, 150 डिग्री सेल्सियस पे ये पूरा प्रोसेस जो है वो करना है। अब उसमें होगा क्या, मेथेनॉल का होना है एडिशन और रिमूवल होना है वाटर का। H2O का हमको करना है रिमूवल, तो H2O इसमें से रिमूव होंगे और मेथेनॉल का ऐड करना। तो कैसे होगा इसमें देखिएगा, जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है उसमें से निकलेंगे वाटर के मॉलिक्यूल, निकालना है हमको, तो उसमें से निकालना है H+ और OH जो है वो निकलेगा मेथेनॉल से। टोटल हमको वाटर का मॉलिक्यूल निकालना है, तो जो H जो निकलेगा वो निकलेगा कार्बोक्सिलिक ग्रुप से और जो OH जो है वो निकलेगा मेथेनॉल से, तो H2O निकल जाएगा। तो इसीलिए हमको यहाँ पर 2 मॉलिक्यूल मेथेनॉल के लेना है और रिमूवल भी जो होगा वो होगा 2 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। अब जब यहाँ पर हो जाएगा तो जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसको अपन देखते हैं। देखिएगा यहाँ से ये बेंजीन रिंग है, this is benzene ring. इसमें जो रिमेनिंग पार्ट है उसको हम राइट करते हैं COO, और यहाँ पर भी जो एक COO group जो है ये आपका हो गया। अब इसमें से हमने H निकाल दिए हैं और इसमें से OH निकाल दिए हैं, तो बचा हुआ पार्ट क्या है CH3। ये CH3 जो 2 मॉलिक्यूल लिए थे उसमें से 1 मॉलिक्यूल यहाँ अटैच होने वाला है और 1 मॉलिक्यूल यहाँ अटैच होने वाला है। The name of this compound is dimethyl terephthalate. Terephthalate, क्योंकि ये एस्टर ग्रुप बन चुका है इसलिए हमने यहाँ पर थैलेट लगा दिया। तो इसको अपन DMT भी बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में जो है यहाँ पर DMT बोलते हैं, और इसमें जो एस्ट्रिफिकेशन रिएक्टर बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम एस्ट्रिफिकेशन प्रोसेस भी बोलते हैं, मिथाइलेशन भी बोलते हैं। अब अपना क्वेश्चन होता होगा कि प्रोडक्ट बनता है, the name of this compound is dimethyl terephthalate और इसको हम DMT भी बोलते हैं।
अब इसमें हमारा एक चीज आती है कि हमको मिथाइलेशन करने की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि यहाँ पर जब इथाइलिन ग्लाइकोल को टेरेफ्थैलिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो वो डायरेक्ट नहीं होती है। तो सबसे पहले हमको इसका मिथाइलेशन करके एक एस्टर बनाना पड़ता है, उसके बाद हम इसमें ट्रांस एस्टरिफिकेशन की रिएक्शन करके इथाइलिन ग्लाइकोल को जोड़ेंगे। तो इसमें अब हमको यहाँ पर जो नेक्स्ट जो यहाँ पर करना है वो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांस एस्ट्रिफिकेशन। ट्रांस एस्टेरिफिकेशन। और इसमें एक जो एस्टर है जो कि मिथाइल के साथ बना हुआ है वो अब दूसरा एथिलीन ग्लाइकोल के साथ एस्टर बनेगा। एक एस्टर का दूसरे एस्टर में कन्वर्जन होगा। तो जो सेकेंड हमारा मोनोमर है, the name of this monomer is CH2 CH2 OH and OH, means ethylene glycol. अब इथाइलिन ग्लाइकोल इसके साथ ज्वाइन होने वाला है। तो जब इथाइलिन ग्लाइकोल को हम ज्वाइन करेंगे तो इसमें से हमारे को वापस मेथेनॉल ग्रुप, मेथेनॉल का जो कंपाउंड है, मेथेनॉल जो वो हमको वापस से रिकवरी के फॉर्म में मिलेगा। तो अब देखिएगा इसमें से हमको निकालना है मेथेनॉल और ज्वाइन करना है इथाइलिन ग्लाइकोल। तो क्या क्या चेंजेस होंगे वो हम देखते हैं। तो देखिएगा, this is benzene ring, this is benzene ring. अब एक कॉर्नर पर COO, CH3 चूंकि हम बाहर निकालेंगे और दूसरे कॉर्नर पर भी है COO। अब CH3 यहां से रिमूव होगा और OH ग्लाइकॉल, एथिलीन ग्लाइकॉल से रिमूव होगा। तो CH3OH जो है वो यहां से निकल जाएगा और ऐसे ही हमको इसके 2 मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन कराना पड़ेगा। तो जो दूसरा मॉलिक्यूल इथाइलिन के ग्लाइकोल का है उससे भी OH निकलेगा और प्लस यहाँ पर मेथेनॉल निकलेगा। तो अब देखिए कंपाउंड क्या होता है। OH हमने निकाल दिया है, मेथेनॉल के साथ हमने OH निकाल दिया है, तो यहाँ से OH और यहाँ से एक मेथेनॉल निकाला। अब रिमेनिंग पार्ट है उसको अपन रीराइट करते हैं, CH2 CH2OH, ये हमारा कंपाउंड बना। और यहाँ पर सेम दूसरा मॉलिक्यूल है, एक ही मॉलिक्यूल से दोनों OH नहीं निकलेंगे, दूसरा मॉलिक्यूल लेंगे और उससे भी दूसरे मॉलिक्यूल का OH और यहाँ का दूसरा CH3, यहाँ से ये रिमूव हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिएगा सेम यहाँ पर भी अपने को लिखना है CH2 CH2OH, this is monomer.
This is monomer. अब ये मोनोमर हमारा तैयार हुआ। अब इसका हमको करना है पॉलीमराइजेशन। तो पॉलीमराइजेशन करने के लिए हमको यहाँ से एक मॉलिक्यूल ऑफ इथाइलीन ग्लाइकोल निकालना है और फाइनली हमको पॉलीमर मिल जाएगा। तो एक बार इसको फिर से देख लीजिए। फर्स्ट जो यहाँ से स्टार्ट होता है वो पैराजाइलिन, पैराजाइलिन को हमको रखेंगे ऑटोक्लेव रिएक्टर में, ऑक्सीडेशन कराएंगे, कन्वर्ट इनटू टेरेफ्थैलिक एसिड, इसकी रिएक्शन कराएंगे मेथेनॉल से तो हमको मिल जाएगा डीएमटी। डीएमटी का हम रिएक्शन कराएंगे इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ तो हमको ये मोनोमर जो है मिलेगा। The name of this monomer is di hydroxy, देखिए नाम से भी कैसे समझ में, di hydroxy di ethylene, di ethylene terephthalate, terephthalate ये हो गया। अब इसको हम पॉलीमराइज कर देंगे। तो पॉलीमराइज करने के लिए हम यहाँ से थोड़ा सा इसको मिटा करके और हम यहाँ पर पॉलीमर जो है वो बना देंगे। यहाँ से हम पॉलीमर बनाएंगे। हमको इसमें रिमूवल कराना है 1 mole of ethylene glycol. 1 mole of ethylene glycol को रिमूव करने के लिए ध्यान रखिएगा, एक कॉर्नर से निकलेगा OH ग्रुप और दूसरे कॉर्नर से निकलेगा CH2CH2OH group. कभी भी सेंटर से नहीं काट, इसको कट करना है। CH2 एक तरफ से निकाल दिया, CH2 और CH2 एक तरफ से निकाल दिया, ये इस तरीके से इसमें। अब यहाँ पे जो रिमेनिंग पार्ट है उसको हम लिखते हैं CH2, यहाँ से एक वैलेंसी फ्री हो जाएगी, अगेन CH2, then COO, यहाँ पर COO बन जाएगा, COO, फिर बेंजीन रिंग, यहाँ से हो गया ये बेंजीन रिंग, और बाकी का बच रहा है इसमें COO। Valency free होती है और जब यहाँ पर वैलेंसी फ्री होती है तो हम यहाँ पर लगाते हैं ब्रैकेट, और ब्रैकेट लगाने के बाद हमारा बन जाएगा ये polymer. The name of this compound is Terylene और Dacron और polyethylene glycol terephthalate, terephthalate. अब ये हमारा पूरा सही प्रोडक्ट, जो मेन प्रोडक्ट हमको चाहिए था वो हमको मिल गया। तो इस प्रोसेस में इसको जब हम यहाँ पर ट्रांस एस्ट्रिफिकेशन की जो प्रोसेस कराते हैं तो यहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो होता है 230 डिग्री सेल्सियस।
और जब हम यहाँ से पॉलीमराइज करते हैं तो the temperature should be maintain at 260 degree Celsius to 300 degree Celsius. और यहाँ पर ग्लाइकॉल के मॉलिक्यूल्स जो है वो निकलते चले जाएंगे, हमारा मोनोमर पॉलीमर में कन्वर्ट होता चला जाएगा और ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट मिलता चला जाएगा। तो इस तरह इसमें एस्टर के फॉर्मेशन हो रहा है, इसलिए इसको हम बोलते हैं पॉलिस्टर। ये हमारा क्या है, पॉलिस्टर जो है, पॉलिस्टर का क्लॉथ जो है वो यहाँ पर कहलाता है। तो ये इतना इसमें प्रिपरेशन में पूरा चीजें हमने यहाँ पर देखी है। अब इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं properties. And now we will discuss about properties of Dacron. The properties of Dacron में सबसे पहले हम TG और TM की वैल्यू लर्न करेंगे। The value of TG means glass transition temperature, means minimum कितने टेम्परेचर तक वो अपनी प्रॉपर्टीज को मेंटेन करता है, उसके नीचे आने पर वो एक ग्लास जैसा ब्रिटल नेचर का हो जाता है, उसको हम बोलते हैं ग्लास ट्रांजिशन टेम्परेचर। तो the temperature is 80 degree Celsius and the melting point temperature is 265 degree Celsius. फिर second is good mechanical strength. Mechanical strength का मतलब होता है मजबूती। ये जो क्लॉथ जो बनता है, पॉलिस्टर का जो कपड़ा होता है, हमने सबने यूज किया हुआ, सिंथेटिक मटेरियल हम यूज करते हैं, इतना मजबूत होता है कि कई सालों साल तक भी वो एज it is रहता है, कभी फटता नहीं है। कॉटन का क्लॉथ जो है वो फट जाता है जल्दी से जो है, पर ये जो है कई सालों तक जो है हम यहाँ पर यूज करते रहेंगे, पर ये जल्दी से टीयर नहीं होता। तो इसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी रहती है, टीयर रेसिस्टेंस भी बहुत अच्छा होता है। और यहाँ पर जितने भी जो स्पोर्ट्स वगैरह में जो स्पोर्ट्समैन जो क्लॉथ पहनते हैं, ड्रेसेस पहनते हैं, स्विम सूट्स वगैरह जो बनते हैं जिसमें वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी कम रहती, तो उनका यूज हम यहाँ पर उनके बनाने के लिए हम यूज करते हैं। तो ये कभी भी ऐसे फटते नहीं है जल्दी से, तो उनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है वो गुड होती है। Third is low water absorption capacity, बहुत जल्दी सूखता है ये कपड़ा। आपने अगर सुखाया, आप दो चीजों को कंपेयर करके देखिए, एक बार कॉटन को सुखाइए और उसी के साथ साथ आप पॉलिस्टर का क्लॉथ सुखाइए, आप देखेंगे कि बहुत जल्दी ये कपड़ा जो है वो सूख जाता है, क्योंकि इसमें वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो है वो बहुत कम होती है। नेक्स्ट is wrinkle free और क्रीज रेसिस्टेंस क्लॉथ बनाने के लिए। कॉटन का क्लॉथ जो है अगर आपको पहनना है तो आपको बहुत मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है, कलफ करवाओ, प्रेस करवाओ, तब जाकर के आप पहनते हो। पर ये कपड़ा जो है आपने धोया, नेक्स्ट डे आपने बिना प्रेस किए भी पहन लिया तो कहीं से ऐसा लगता नहीं है कि इसमें रिंकल्स आ गए हैं। तो ये रिंकल फ्री और क्रीज रेसिस्टेंस, कहीं से भी कोई क्रीज या सिकुड़न वगैरह जो है उसमें नहीं पड़ती। बहुत अच्छी क्वालिटी का क्लॉथ जो है वो यहाँ पर बनता है। और फिफ्थ जो इसकी प्रॉपर्टीज है मॉथ रेसिस्टेंस। किसी प्रकार के कोई भी कपड़े में, जैसे कि सिल्क का कपड़ा है, सिल्क में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं, पर ये जो है इसमें किसी प्रकार के कोई कीड़े नहीं लगेंगे। मॉथ रेसिस्टेंस है, जैसा है वैसा का वैसा ही रहेगा, कभी भी उसमें कोई भी खराब होने की या डिके होने की कोई भी चांसेस नहीं है। तो ये जो है ये इसकी प्रॉपर्टीज है।
अब हम इसके पढ़ते हैं यूजेस। तो यूजेस ऑफ Dacron जो हम देखते हैं, इसके बहुत अच्छे यूजेस हैं। जैसे मान लीजिए आपने टेरीकॉट के क्लॉथ्स आप पहनते हैं, आप टेरीकॉट के क्लॉथ जो आप पहनते हैं या जो ठंड में जो हम वूल पहनते हैं, ये हमारा कभी भी प्योर वूल नहीं होता, हम इसमें मिक्स करते हैं। तो मिक्स करते हैं तो उसमें हम कैसे मिक्स करते हैं, तो देखिएगा कि जो टेरीकॉट का जो क्लॉथ होता है, it is a combination of Terylene plus cotton. Terylene plus cotton. जब कॉटन में बहुत ज्यादा मेंटेनेंस की जरूरत पड़ी तो फिर इसमें हमने ये जो फाइबर है, Dacron का फाइबर जो है, उसको हमने मिक्स किया और मिक्स करने के बाद एक न्यू वैरायटी का क्लॉथ बना जिसको लोगों ने बहुत लाइक किया। ब्राइटनेस भी अच्छी थी, मजबूती भी अच्छी थी, रिंकल फ्री था, कोई क्रीज वगैरह नहीं पड़ती थी और बहुत जल्दी सूख जाता था और इसको इजीली जो है हम मेंटेन कर सकते थे, कहीं कोई ज्यादा उसमें खर्च नहीं लगता था। तो वो जो है वो क्लॉथ जो है वो टेरीकॉट का क्लॉथ जो कि अभी हम डेली लाइफ में यूज करते हैं, वो हमारा Terylene प्लस कॉटन का कॉम्बिनेशन है। सिमिलरली जो वूल होता है, जो हम यहाँ पर अगर प्योर वूल लेने जाए तो प्योर वूल जो है वो बहुत महंगा पड़ता है और इतने ज्यादा अवेलेबल भी नहीं होता। तो उसमें हमने क्या किया कि Terylene के फाइबर्स, Dacron के फाइबर्स को वूल के साथ ग्राफ्टिंग कराया, उसको मिलाया और मिलाने के बाद एक न्यू क्लॉथ बना टेरी वूल का क्लॉथ। और टेरी वूल का क्लॉथ जो है वो इजीली अफोर्डेबल भी था, बहुत कॉस्टली भी नहीं पड़ रहा था। और यहाँ पर जो Terylene जो है वो वैसे भी हीट रेसिस्टेंस होता है, इंसुलेटेड नेचर का होता है, पॉलीमर सारे जो है इंसुलेटेड होते हैं, तो उसमें हीट भी अच्छी आई, गर्मी भी लगी और लोगों ने बहुत अच्छे से लाइक किया और कॉस्ट वाइज वो बहुत सस्ता हो गया। तो टेरी वूल और टेरीकॉट के क्लॉथ जो है वो बनाए जाते हैं, मतलब फैब्रिक्स में तो इसका मतलब बहुत ज्यादा यूज किया जा रहा है। अलग अलग जो मिक्स मिक्स क्वालिटी के जो डिफरेंट टाइप्स के कपड़े जो बन रहे हैं वो सारे जो है वो यहाँ पर Dacron के बनते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर दूसरा जो है हमारा जो यूज हमने देखा है वो जितने भी आपके कुशन्स जो बनते हैं, कुशन्स जो बनते हैं, जितने भी आपको रैपिंग करना है, यदि मान लो कोई शार्प चीज है उसको रैप करना है, या घर में हम महाराजा सोफा हमको चाहिए या दीवान पे हमको कवरिंग कराना है, तो जो फोम लगता है ना वो Dacron है, उसका जो पूरा कवरिंग करके और एकदम पूरा जिससे गद्देदार जो हम बना दिया जाते हैं, उसमें जो फोम लगता है वो हमारा Dacron का ही होता है। तो Dacron के कुशन्स बनाने के लिए किसी भी चीज को ढकना है, रैप करना है, तो यहाँ पर जो है हम Dacron का यूज करते हैं। तो यहाँ पे इस जगह पे भी बहुत ज्यादा Dacron का यूज हो रहा है। उसके बाद फिर हम यूज करते हैं कॉफी जार बनाने के लिए। कॉफी बनाने के लिए, वाटर मीटर बनाने के लिए। जो वाटर मीटर होते हैं, जो घरों में जहाँ पर जो नगर निगम का पानी आता है, तो नगर निगम के पानी जहाँ से नल आता है वहां पे एक वाटर मीटर लगा हुआ होता है। वो क्या करता है, कितना पानी आपका घर में सप्लाई हुआ उसके हिसाब से वाटर टैक्स लगते हैं। तो वाटर मीटर वगैरह जो है ये भी हमारा Dacron का हमने बनाया हुआ होता है, उसके Dacron से बनता है, तो कई सालों तक ये चलता भी रहता है और खराब भी नहीं होता है। इसके अलावा इसमें कार हीटर का भी यूज जो है वो यहाँ पर करते हैं। और इसमें हाइड्रोकार्बन रेसिस्टेंस भी होता है, इसलिए कभी भी हाइड्रोकार्बन के कोई कंपाउंड को स्टोर करना हो तो भी जो है वो उसको हम Dacron के उसमें कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके के यूजेस जो है वो Dacron के हैं। I hope you like my video. Please share my video with your friend. If you have any confusion or any doubt, please write on the comments box. I will definitely get back to you. Thanks. Thank you for watching and take care.